दोस्तों अगर आप अपने YouTube channel पर डेली वीडियो अपलोड करते हैं, मतलब रेगुलर अपने चैनल पर काम कर रहे हैं, लेकिन आपके व्यूज़ दोस्तों पाँच दस से ज़्यादा नहीं आ रहे हैं, तो आपको मैं आज एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा दोस्तों, आप आसानी से अपने चैनल पर व्यूज इंक्रीज कर सकते हैं। यानी कोई भी वीडियो आप डालेंगे दोस्तों आपको व्यूज आसानी से मिलेंगे। दोस्तों बस आपको थोड़ा सा ट्रिक लगाने की जरूरत है कि आपको किस टॉपिक पर वीडियो बनानी है, मतलब किस तरह की वीडियो बनानी है और किस तरह से आपको वीडियो को बूस्ट करना है। तो आज की वीडियो में दोस्तों आपको यही सब बताने वाला हूँ। मोबाइल की स्क्रीन पर मैं आपको लाइव प्रोसेस बताऊंगा कि आप कौन सी गलती कर रहे हैं जिससे आपकी वीडियो पर व्यूज नहीं आ रहे हैं। कि दोस्तों मेरे साथ भी पहले यही होता था और मेरी वीडियो पर बहुत कम व्यूज आते थे, लेकिन फिलहाल दोस्तों मेरे चैनल पर कुछ अच्छा खासा व्यूज मुझे देखने को मिल रहा है। क्योंकि दोस्तों मैंने मेरे चैनल पर क्या ट्रिक लगाई और किस तरह से मैं अपने चैनल पर काम कर रहा हूँ वो सब मैं आपको बताने वाला हूँ आज की वीडियो में। तो आज के बाद दोस्तों आपको व्यूज कमाने का झंझट नहीं रहेगा, आप अपने चैनल पर आसानी से व्यूज इंक्रीज कर पाएंगे। मैं ये नहीं कह रहा कि दोस्तों आप अपने चैनल पर कोई भी वीडियो अपलोड करेंगे तो आपको तुरंत ही लाखों में व्यूज मिल जाएंगे। लाखों में दोस्तों व्यूज पाने के लिए आपको थोड़ी सी और मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन फिलहाल जो आपके चैनल पर पाँच से दस व्यूज आ रहे हैं दोस्तों उस परेशानी से आपको छुटकारा मिल जाएगा। मतलब आप आसानी से अपने चैनल पर व्यूज इंक्रीज कर पाएंगे इस ट्रिक के बाद। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ऐसी ही हेल्पफुल वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम पर भी मैसेज कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको अपने मोबाइल की स्क्रीन पर पहले अपना यूट्यूब चैनल ओपन करके दिखा देता हूँ। और यहाँ पर मैं मेरा चैनल ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों मैं मेरे चैनल को सर्च कर लेता हूँ पहले, राहुल। तो मेरा चैनल दोस्तों मैंने यहाँ पर सर्च कर लिया है, ऊपर ही ऊपर मेरा चैनल आ गया है। इसको मैं ओपन करता हूँ और वीडियोज में हम चलते हैं और यहाँ पर शॉर्ट बाय पर क्लिक करके दोस्तों वीडियो को मोस्ट पॉपुलर पर सेलेक्ट कर लेते हैं। यानी कि मेरी जो भी मोस्ट पॉपुलर वीडियो यहाँ पर उस हिसाब से यहाँ पर वीडियो आ गई है। तो दोस्तों सबसे पहले तो मेरी वीडियो जो टॉप पर चल रही है उस पर दोस्तों चार लाख से ऊपर व्यूज पहुँच गए हैं। उसके बाद दोस्तों सात हज़ार व्यू है, पाँच हज़ार है, चार हज़ार है, चार हज़ार है, साढ़े तीन हज़ार है, साढ़े तीन हज़ार, तीन हज़ार। तो दोस्तों इस तरह से मेरे चैनल पर व्यूज आ रहे हैं, ढाई हज़ार, दो हज़ार, उन्नीस सौ। तो दोस्तों इस तरह से मेरे चैनल पर सभी वीडियो पर ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे व्यूज़ देखने को मिल रहे हैं। और पहले दोस्तों मेरे चैनल पर इसी तरह से जब मैं वीडियो को अपलोड करता था तो दोस्तों वहाँ पर पचास से सौ व्यूज़ आते थे और लास्ट दो सौ व्यूज़ मेरे चैनल पर आके रह जाते थे। दोस्तों इस पर मैंने कौन सी ट्रिक लगाई वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले तो दोस्तों आपको जिस भी टॉपिक की आप वीडियो बनाते हैं दोस्तों उससे थोड़ा सा चेंजेस करके देखना है आपको अपने चैनल पर। आपको दोस्तों ज़रूरी नहीं उसी टॉपिक पर अगर आपके व्यूज नहीं आ रहे हैं तो आपको एक अलग से वीडियो बनाकर देख लेनी है अपने चैनल पर। और दोस्तों इस तरह से आप जब वीडियो बनाएंगे तो आपकी कोई भी वीडियो यहाँ पर वायरल हो जाएगी। मतलब दोस्तों आप अगर अपने चैनल पर किसी भी टॉपिक की वीडियो बना रहे हैं तो अगर आप उस पर पाँच से दस व्यूज ही आपको मिल रहे हैं तो दोस्तों आप आ, कोई अलग टॉपिक सेलेक्ट कीजिए जिस पर आप ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज गेन कर सकें। अगर दोस्तों आपके साथ ऐसा होता है कि आपकी कोई वीडियो पर ज़्यादा व्यूज आ जाते हैं, मतलब कोई वीडियो पर दोस्तों पाँच सौ से हज़ार व्यू हो गए मान लो कम से कम, ज़्यादा से ज़्यादा तो दोस्तों कितने भी पहुँच सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपके पाँच सौ से हज़ार व्यूज आपके अगर चैनल पर पहुँच गए हैं तो दोस्तों आपको करना क्या है, उसके बाद मैं अपने वाइट स्टूडियो को ओपन कर लेता हूँ यहाँ पर।
और वाइट स्टूडियो ओपन करने के बाद दोस्तों मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। सबसे पहले जब मैंने वीडियो अपलोड की थी उस वीडियो पर चार लाख व्यूज पहुंच चुके हैं और ये दो महीने पहले मैंने अपलोड की थी। तो दोस्तों इसको अपलोड करने के बाद जब मेरी वीडियो ये वायरल हो गई, इस पर चार लाख से ऊपर व्यूज आज की डेट में पहुंच गए हैं। इसके बाद दोस्तों मैंने उसी रिलेटेड वीडियो बनाई, यानी इंस्टाग्राम अकाउंट डिलीट कैसे करें इसका टॉपिक था दोस्तों। उसके बाद जब मेरी वीडियो पर अच्छे खासे व्यूज आने लगे तो मैंने उसी से रिलेटेड वीडियो यहाँ पर बनाना स्टार्ट कर दिया। तो दोस्तों उसके बाद जो आप देख सकते हैं, उसके बाद जैसे ही मैंने नेक्स्ट वीडियो बनाई उस पर दोस्तों बावन सौ व्यूज आज पहुँच गए हैं। और उसके बाद दोस्तों इस वीडियो पर थोड़े कम थे, आठ सौ उनचास, उसके बाद छः हज़ार नौ सौ व्यूज हैं, पाँच सौ है, चौंतीस सौ है, चौदह सौ है। तो दोस्तों उसी टॉपिक पर मैं वीडियो बनाता गया और इस तरह से मेरा जो भी वीडियो है उन पर अच्छे खासे व्यूज आते गए। तो दोस्तों जैसे ही मैंने यहाँ पर जिस टॉपिक पर वीडियो बनाई थी अकाउंट डिलीट कैसे करें परमानेंटली इंस्टाग्राम का, दोस्तों उसके बाद जब मैंने फिर से इस टॉपिक पर वीडियो बनाई, मैं आपको दिखा देता हूँ। दो महीने पहले मैंने जब वीडियो बनाई थी उस पर दो चार लाख व्यूज हो गए हैं और जब मैंने फिर से इस पर टॉपिक पर वीडियो बनाई थी तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों एक महीने पहले मैंने फिर इस टॉपिक पर वीडियो बनाई कि इंस्टाग्राम अकाउंट डिलीट कैसे करें परमानेंटली। तो दोस्तों उस टॉपिक पर वीडियो बनाने पर फिर से मेरे चैनल पर उनतीस सौ व्यूज पहुंच गए हैं, मतलब इस वीडियो पर। तो दोस्तों आपको भी ऐसा ही करना है, जिस भी वीडियो पर आपके ज़्यादा व्यूज आ जाते हैं तो दोस्तों आपको सेम उसी टॉपिक पर वीडियो फिर से बना देनी है, क्योंकि आपकी जब पहले वाली वीडियो पर व्यूज आए हैं ज़्यादा तो दोस्तों उससे तो कहीं कम ही आएंगे, लेकिन फ़िलहाल आपके जो और वीडियो डालते हैं अपने चैनल पर तो दोस्तों उनसे तो ज़्यादा व्यूज आपके चैनल पर उस वीडियो पर आ जाएंगे। तो दोस्तों आपको बस इतना सा करना है, जिस भी टॉपिक पर ज़्यादा व्यूज आते हैं उस पर फिर से वीडियो बनाएं कुछ टाइम के बाद। थंबनेल वगैरह सब कुछ आपको चेंज करना है, टाइटल टैग बिल्कुल सेम रख सकते हैं या थोड़ा बहुत चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से मैंने बहुत से टॉपिक हैं यहाँ पर जिन पर मैंने वीडियो बनाई थी, अकाउंट डिलीट कैसे करें, जीमेल पर भी बनाई थी और दोस्तों इंस्टाग्राम पर भी बनाई थी, फेसबुक पर भी बनाई थी। क्योंकि दोस्तों जब मैं पहले यूट्यूब रिलेटेड वीडियो पर बनाता था, यानी वहाँ पर जब मेरे वीडियो देखने को मुझे नहीं मिलते थे तो दोस्तों मैंने थोड़ा टॉपिक चेंज कर लिया और उसके बाद मुझे देखने को मिला कि मेरे वीडियो पर अचानक ही अच्छे खासे व्यूज आने लगे और फिर मैं उसी टॉपिक को पकड़ कर दोस्तों लगातार वीडियो बनाता जा रहा हूँ। तो आपको बस थोड़ा सा चेंजेस करना है दोस्तों, ये नहीं कि आप बिल्कुल ही अपनी कैटेगरी बदल लो। जैसे आपका टेक का चैनल है तो दोस्तों मैं आपसे ये नहीं करा कि आप कॉमेडी करने लग जाओ। तो दोस्तों टेक के चैनल में भी बहुत सारी कैटेगरी होती है, आप किसी भी कैटेगरी को चूज करके थोड़ा सा चेंजेस कर सकते हैं। अगर आपका कुकिंग का चैनल है दोस्तों, आप उसमें सब्जी बनाना सिखा रहे हैं तो उसमें आप थोड़ा सा चेंजेस कर सकते हैं, थोड़ी वैरायटी बदल सकते हैं, थोड़ी रेसिपी बदल सकते हैं। इस तरह से दोस्तों आपका अगर कॉमेडी का चैनल है, आपके अगर कॉमेडी किस टाइप की कॉमेडी बना रहे हैं तो आप अपने थोड़ा सा चेंजेस कर सकते हैं उसमें कि लोग किस तरह की कॉमेडी को पसंद कर रहे हैं। बस थोड़ा सा चेंज करना है, बिल्कुल कैटेगरी आपको नहीं बदलनी है। बस आपको दोस्तों इस बात का ध्यान रखना है, आप जिस भी कैटेगरी के पर वीडियो बना रहे हैं तो दोस्तों अगर आपके उस पर व्यूज नहीं आ रहे हैं तो आपको थोड़ा सा चेंजेस करके देखना है। हो सकता है आपका आगे जिस कैटेगरी पर व्यूज नहीं आ रहे हैं उस अगर आप चेंजेस करेंगे तो उस कैटेगरी पर आपके व्यूज आने लग जाए, मतलब आपको टॉपिक चेंज कर लेने हैं। इस तरह दोस्तों आपको पता लग जाएगा कि आपकी ऑडियंस किस तरह से आपकी वीडियो को पसंद करती है। जिस भी टॉपिक को आपकी ऑडियंस पसंद करेगी दोस्तों उस पर वीडियो बनाना स्टार्ट कर दीजिए और जैसे ही वीडियो पर ज़्यादा व्यूज आते हैं आप फिर से उसी टॉपिक पर वीडियो बना दीजिए।
और आपको अच्छे खासे व्यूज मिलने लगेंगे। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज भी मैंने जो भी जानकारी आपको दी है दोस्तों आपको अच्छी तरह समझ में आ गई होगी। अगर आपको दोस्तों फिर भी कोई समस्या आती है या आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम पर भी मैसेज कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।